हेलो स्टूडेंट्स, आज करते हैं question number six of exercise three point two. इसको पहले पढ़ते हैं और समझते हैं। Given the linear equation two x plus three y minus eight is equal to zero, ये एक लीनियर इक्वेशन दी हुई है। Write another linear equation in two variables. एक आपको एक और linear equation in two variables लिखनी है such that the geometrical representation of the pair so formed is, मतलब वो जो दूसरी आप इक्वेशन लिखेंगे वो वाली इक्वेशन और पहली वाली इक्वेशन मिलके जो पेयर बनेगी, पहले केस में वो दोनों पेयर इंटरसेक्टिंग लाइंस हो, ऐसी दूसरी लिखनी है। फिर दूसरी वाली का सिलेक्शन ऐसा करना है कि पहली और दूसरी पैरेलल लाइंस हो। तीसरे केस में आपको ऐसा सिलेक्ट करना है कि पहली और आपने जो लिखी है वो कोइंसिडेंट लाइंस हो। ठीक है, अब हमको इसकी शर्तें पता है कि A one upon A two is not equal to B one upon B two जब होता है तब वो पेयर होती है इंटरसेक्टिंग लाइंस की। जब A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two होता है तब होती है पैरेलल लाइंस की। और जब A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two होता है तब वो दोनों पेयर होती है कोइंसिडेंट लाइंस की। तो हम ये वाली प्रॉपर्टी को यूज़ करके another pair of linear equation की इक्वेशन लिखेंगे। ठीक है, तो ये आपकी पहली इक्वेशन है two x plus three y minus eight is equal to zero. और हम अब दूसरी जो इक्वेशन लिख रहे हैं फॉर इंटरसेक्टिंग लाइंस, मतलब वो दोनों इंटरसेक्टिंग बने उसके लिए लिख रहे हैं, तो उसके लिए हो जाएगा आपका A one upon A two should not be equal to B one upon B two, है ना। तो अब यहाँ पर आप पहली वाली इक्वेशन में देख लें, ए वन की वैल्यू कितनी है, बी वन की वैल्यू कितनी है एंड सी वन की वैल्यू कितनी है। ए वन की वैल्यू टू है, बी वन की थ्री है और सी वन की माइनस एट है, है ना। यहाँ हमको सी वन से मतलब नहीं है इस क्वेश्चन में, लेकिन फिर भी मैंने लिख दिया है, हमको खाली बी वन बी टू से मतलब है, ए वन ए टू और बी वन बी टू से। तो ए टू आप सिलेक्ट कर लें अपनी मर्जी से, जैसे ए टू आपने फोर लिया तो बी टू आप क्या ले सकते हैं। देखिए आपने ए टू फोर लिया तो आपका A one upon A two कितना हो गया, A one upon A two आपका हो गया टू बाय फोर, मतलब वन बाय टू। तो आपका बी टू सिक्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप सिक्स लेंगे तो B one upon B two भी वन बाय टू हो जाएगा, तो इक्वल नहीं होना चाहिए। तो सिक्स के अलावा आप कोई और वैल्यू लिख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर फाइव लिख देती हूँ, है ना। और सी थ्री, सी टू की वैल्यू यही रहने देते हैं, माइनस एट लिख देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर आपने ये चेक कर लिया कि A one upon A two की जो वैल्यू आई है उतनी वैल्यू होनी नहीं चाहिए B one upon B two की। तो यहाँ आप बी टू की वैल्यू सिक्स नहीं लेकर यहाँ पर आप फोर भी ले सकते हैं, आप टेन भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। तो आप ये A, A to, B two और सी टू की ये वाली वैल्यूज़ लिखकर हम एक इक्वेशन लिखेंगे। तो वो इक्वेशन क्या हो जाएगी, four x plus five y minus eight is equal to zero. तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन ये दोनों मिलकर बनाएंगी two x plus three y minus eight is equal to zero. ये दोनों लाइन मिलकर इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी, है ना। क्यों इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी? क्योंकि इनमें A one upon A two is not equal to B one upon B two है। अब हमको दो पेयर्स लिखनी, मतलब दूसरी इक्वेशन लिखनी है। पहली इक्वेशन तो हमारी फिक्स है, दूसरी इक्वेशन हमको लिखनी है पैरेलल लाइंस के लिए। अब पैरेलल लाइंस के लिए क्या कंडीशन होती है, A one upon A two is equal to B one upon B two should not equal to C one upon C two, है ना। ये कंडीशन है पैरेलल लाइंस के लिए। तो अब आपका A one A two, A one आपको पता है टू है, बी वन थ्री है, सी वन माइनस एट है। तो आप ए टू ले लें फोर, तो A one upon A two कितना हो गया आपका वन बाई टू, उतना ही होना चाहिए B one upon B two. तो अगर पैरेलल लाइन की लिखनी है तो आपको कंपलसरी हो गया कि आपका बी टू क्या होना चाहिए सिक्स, ताकि आपका B one upon B two कितना आ जाए वन अपॉन टू। तो ये दोनों इक्वल हो गए, but should not be equal to C one upon C two. मतलब आपकी यहाँ पर सी टू की वैल्यू सिक्सटीन नहीं होनी चाहिए। सी टू की वैल्यू क्या नहीं होनी चाहिए, सी टू की value should not be equal to minus sixteen. Minus sixteen क्यों नहीं होनी चाहिए? क्योंकि अगर माइनस सिक्सटीन हो गई तो ये C one upon C two की वैल्यू भी वन बाई टू हो जाएगी, जो कि हमको नहीं चाहिए। तो सी टू की वैल्यू माइनस सिक्सटीन के अलावा आप कुछ भी रख सकते हैं। आप सी टू की वैल्यू रख लें सिक्सटीन रख लें, सी टू की वैल्यू क्या रख लें सिक्सटीन, और इक्वेशन आप अब नई इक्वेशन बना लें, ए टू की वैल्यू फोर, बी टू की वैल्यू सिक्स और सी टू की वैल्यू सिक्सटीन। यहाँ आप कुछ, कुछ भी चूज कर सकते हैं सी टू की वैल्यू। तो आपकी इक्वेशन क्या हो जाएगी फोर एक्स, बी टू की वैल्यू सिक्स है तो plus six y plus sixteen is equal to zero. और दूसरी ये तो हमने बनाई है, और हमारी जो मेन पहली वाली चली आ रही है क्वेश्चन में जो है वो कौन सी है, two x plus three y minus eight is equal to zero. तो यहाँ पर आप देखिए कि A one upon A two की वैल्यू कितनी है, A one upon A two की value one by two, one by two है। तो ये दोनों पेयर कैसी हो गई, पैरेलल लाइंस। ठीक है, अब थर्ड केस करते हैं। थर्ड केस में क्या हो जाएगा, कैसी चाहिए हमको, कोइंसिडेंट लाइन। कोइंसिडेंट लाइंस के लिए क्या शर्त होती है, A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two चाहिए। अब आपका ए वन, बी वन और सी वन तो आपको पता है आपकी, क्योंकि पहली वाली इक्वेशन क्या है, two x plus three y minus eight is equal to zero है। तो पहली इक्वेशन है आपकी two x plus three y minus eight is equal to zero. तो आपके ए वन की वैल्यू कितनी है, टू, बी वन की value three and C one की वैल्यू माइनस एट। अब ए वन, ए टू आप सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी मर्जी से। आपने फोर लिया तो आपको बी टू क्या लेना पड़ेगा, क्योंकि A one upon A two आपका वन बाई टू हो गया, तो आपको बी टू सिक्स लेना कंपलसरी है। और सी टू इक्वल होना चाहिए, तो सी टू की वैल्यू भी आप सिक्स, माइनस सिक्सटीन होना कंपलसरी है। देखो आप ratio A one upon A two one by two आ रहा है, B one upon B two भी वन बाई टू आ रहा है and C one upon C two भी वन बाई टू आ रहा है। तो आप A two B two C two की ये वैल्यूज लिखकर आप इक्वेशन लिखेंगे तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, four x plus six y minus sixteen is equal to zero. और दूसरी तुम्हारी पेयर कौन सी है, ये वाली दूसरी मेन जो चली आ रही है, two x plus three y minus eight is equal to zero. ये दोनों लाइनें कैसी हो गई अब, कोइंसिडेंट। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन होता है। Thank you for watching the video. If you are liking the video from our channel GURUKUL BY S P KHER, then please like, subscribe and share.